हाय गाइस, मैं अजय कंबोज और इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं उन बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में जिनको जो फार्मा sales professionals होते हैं वो आसानी से शुरू कर सकते हैं। सेल्स किसी भी बिजनेस की बैकबोन होती है और जो sales professionals होते हैं वो उस बैकबोन के कंपोनेंट्स होते हैं। ये दुनिया की सबसे हाईएस्ट पेइंग जॉब्स में से एक होती है और इसके अलावा ये बहुत सारी बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ को भी पैदा करती है और यही सेम फार्मास्यूटिकल सेक्टर में एप्लीकेबल होता है। जो pharma sales professionals होते हैं, जो सेल्स टीम होती है, उसमें मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, area sales manager, regional sales manager, zonal sales manager या अपर जो सेल्स स्टाफ होता है वो सारा आता है। ये की पर्सनस होते हैं जो pharmaceutical companies के लिए रेवेन्यू जनरेट करते हैं। उनको ग्राउंड की बहुत ज़्यादा नॉलेज होती है industry के दूसरे पर्सनस के कंपेरिजन में, और उनकी यही market की अंडरस्टैंडिंग और नॉलेज बहुत सारी बिजनेस अपॉर्चुनिटी पैदा करती है। इस वीडियो में हम उन्हीं बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जो pharma sales professionals अपने एक्सपीरियंस और नॉलेज के बेस पर शुरू कर सकते हैं। हम यहाँ पे चार बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। उसको आप कैसे कर सकते हैं, क्यों करना चाहिए आपको और क्या-क्या लाइसेंसेज आपको रिक्वायरमेंट होगी उसके लिए, उन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं pharmaceutical Distribution Business के बारे में। जो डिस्ट्रीब्यूशन और होलसेल बिजनेस होता है फार्मास्यूटिकल्स में, वो sales professional के लिए सबसे बेटर ऑप्शंस में से एक होता है। जितने भी pharma sales professionals होते हैं उनके फार्मासिस्ट के साथ, फार्मेसीज के साथ, जितने हॉस्पिटल्स है, डॉक्टर्स है, उनके साथ एक अच्छे लिंक्स होते हैं। एक अच्छा वो अपना स्ट्रॉन्ग नेटवर्क्स प्रोफेशनल्स का बना चुके होते हैं और उनको कंप्लीट डिस्ट्रीब्यूशन चैनल की नॉलेज होती है। इसके अलावा उनके दूसरे sales representatives के साथ भी काफ़ी अच्छे रिलेशनशिप होते हैं, दूसरी कंपनीज के MR वगैरह होते हैं, sales professionals होते हैं। तो जो उनके एरिया में जो जो नई डिस्ट्रीब्यूशन अपॉर्चुनिटीज़ हो रही है, किसी एमएनसी कंपनी का कोई डिस्ट्रीब्यूशन अभी उन्होंने चेंज करना है या कोई नई डिवीज़न लॉन्च करनी है, तो कोई नई कंपनी आ रही है market में जो लार्ज स्केल पे आना चाहती है, तो ये जो बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ पैदा हो रही है डिस्ट्रीब्यूशन में, उनकी उनको नॉलेज होती रहती है। तो इसी नॉलेज के बेसिस पे अगर कोई pharmaceutical Distribution opportunity या बिजनेस को स्टार्ट करना चाहते हैं तो वो सबसे अच्छे ऑप्शनों में से एक रहता है उनके लिए। इसके लिए आपको एक तो shop and establishment act registration की ज़रूरत पड़ती है, होलसेल ड्रग लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती है, goods and service tax number की, जीएसटी नंबर की ज़रूरत पड़ेगी आपको, और एफएसएसआई रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत पड़ेगी अगर आप फूड सप्लीमेंट भी कंपनी के पास है और उनकी भी डिस्ट्रीब्यूशन साथ में करना चाहते हैं तो। अगर आप Distribution Business स्टार्ट करने के बारे में डिसाइड कर चुके हैं तो सबसे पहले तो आप जो लाइसेंसेज है, जो रजिस्ट्रेशन वगैरह है, उन सबको कंप्लीट कर लीजिए। उसके बाद जो आपका कॉन्टैक्ट्स है, आपके नेटवर्क है, उनके थ्रू आप नई कंपनी की या एस्टेब्लिश कंपनीज की डिस्ट्रीब्यूशन ले सकते हैं। अगर आपने फील्ड में काम किया तो काफ़ी अच्छी नॉलेज है आपको कि कैसे आप किसी कंपनी की डिस्ट्रीब्यूशन अच्छी तरह ले सकते हैं। और अधिक डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में जानने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से जाके आप डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में ज़्यादा जान सकते हैं। दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं ओवन pharmaceutical Marketing Company के बारे में।
अब अपनी मार्केटिंग कंपनी भी शुरू कर सकते हैं, जिसमें आप अपने ब्रांड नेम के फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट लॉन्च कर सकते हैं और उनको सेल आउट कर सकते हैं। Pharmaceutical sales representative mainly जो कंपनी के प्रोडक्ट हैं उनको प्रमोट करते हैं, डॉक्टर्स को कन्विंस करते हैं कि वो कंपनी के प्रोडक्ट को लिखे। और सेम चीज़ अगर आप अपनी मार्केटिंग कंपनी लगाते हैं, सेम ही चीज़ आपको अपनी खुद की मार्केटिंग कंपनी में करनी है। आप खुद की मार्केटिंग कंपनी सेटअप करके अपने ही ब्रांड नेम से प्रोडक्ट को लॉन्च करके और डॉक्टर्स को आप उनको प्रमोट करेंगे और प्रिस्क्रिप्शन जनरेट करेंगे। जो आपको लाइसेंस रिक्वायर्ड रहेंगे वो रहेंगे कंपनी रजिस्ट्रेशन, जो वॉलेंट्री आप करा भी सकते हैं, आज ये फॉर्म भी आप चल सकते हैं। वो wholesale wholesale drug licence, goods and service tax number, F S S I registration, same अगर आप फूड सप्लीमेंट को भी लॉन्च करना चाहते हैं, ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन अपने ब्रांड की प्रोटेक्शन के लिए। आप इसको कैसे शुरू कर सकते हैं? सबसे पहले तो एक कंपनी का नाम चूज करिए और प्रोडक्ट को सिलेक्ट करिए। जो जो प्रोडक्ट आप मार्केट में लॉन्च करना चाहते हैं उनके ब्रांड नेम ढूंढिए जो किसी से क्लैश ना करते हो, किसी से रिजेंबल नहीं करते हो। अपनी जो लाइसेंसेज है और जो रजिस्ट्रेशन है उन सभी फॉर्मेलिटीज़ को पूरी करिए। उसके बाद आप pharmaceutical third party manufacturing company या कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग से कॉन्टैक्ट करिए, अपना ऑर्डर उनको प्लेस करिए और अपना जो अपना डिज़ाइन है, आपके प्रोडक्ट की डिज़ाइनिंग है, जो पैकिंग मटेरियल का प्रोसेस है उसको कंप्लीट करा लीजिए। उसके बाद आपको वेट करना पड़ेगा, जो भी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में टाइम लगता है, 25 डेज लगते हैं, 35 डेज लगते हैं, 30 डेज लगते हैं। तो इस दौरान आप विजुअल बना सकते हैं, प्रोडक्ट कार्ड बनवा सकते हैं, जो भी प्रमोशनल मटीरियल इनपुट है, रिमाइंडर कार्ड वगैरह, उन सब का प्रोसेस आप कंप्लीट करा सकते हैं। और जब मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद जो भी आपकी टर्म एंड कंडीशन रहेगी उसको कंप्लीट होने के बाद मटीरियल आपका डिस्पैच हो जाएगा, आप रिसीव कर लेंगे और अपनी आप मार्केटिंग, डिस्ट्रीब्यूशन और सेलिंग अपने प्रोडक्ट की शुरू कर सकते हैं। जो कंप्लीट मार्केटिंग कंपनी का डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है वहाँ से जाके आप और जान सकते हैं कैसे आप फार्मास्यूटिकल मार्केटिंग कंपनी शुरू कर सकते हैं। थर्ड नंबर पे बात करते हैं Pharma Franchise Marketing की, Pharma Franchise Distribution की। जब भी हम अपनी खुद की Pharma Marketing Company शुरू करने जाते हैं तो कहीं ना कहीं उसके लिए हमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत होती है, क्योंकि हायर बैच साइज जो होते हैं, थोड़ा टाइम पीरियड भी ज़्यादा होता है, इन्वेस्टमेंट पर प्रोडक्ट में आपकी काफ़ी लग जाती है। तो अगर आपके पास ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है तो आप फार्मास्यूटिकल फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूशन में आ सकते हैं, वो थोड़ा कम इन्वेस्टमेंट का काम हो जाता है। Pharma Franchise Business आपको क्यों करना चाहिए? अगर आप खुद की फार्मा मार्केटिंग करना चाहते हैं और आपके पास इन्वेस्टमेंट भी नहीं है कि आप मार्केटिंग कंपनी में इन्वेस्ट कर सके, तो उसके लिए जो आपके पास सबसे बेस्ट ऑप्शन बचता है वो Pharma Franchise Distribution ही बचता है, Pharma Franchise Marketing ही बचता है, क्योंकि इसमें आपको बहुत कम इन्वेस्टमेंट चाहिए, आपको रेडी टू यूज प्रोडक्ट मिल जाते हैं, आपको प्रमोशनल मटेरियल मिल जाता है, एक तरह से पूरा सेटअप मिल जाता है। ये कुछ फैक्टर होते हैं जिनकी वजह से अगर आप खुद की मार्केटिंग कंपनी नहीं शुरू कर सकते तो आप Pharma Franchise Distribution में आ सकते हैं। उसके अलावा आपको मोनोपोली राइट्स भी वहाँ पे मिलते हैं।
अगर हम वर्क की बात करते हैं तो फार्मा फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूशन में और Pharma Marketing Company में सेम ही वर्क होता है। दोनों के अपने ही एडवांटेज और डिसएडवांटेज होते हैं। Pharma Franchise Distribution में भी आपको प्रोडक्ट को डॉक्टर्स को प्रमोट करना होता है, उनको कन्विंस करना होता है कि वो आपके प्रोडक्ट को अपने पेशेंट्स को प्रिस्क्राइब करें और उसी से आपको भी प्रॉफिट ऑफ मार्जिन आता है। अगर लाइसेंस जो रिक्वायरमेंट की बात करते हैं तो या तो आप कोई स्टॉकिस्ट या डिस्ट्रीब्यूटर या होलसेलर अपॉइंट कर सकते हो जिसके पास ये लाइसेंसेज है, या आप खुद के लाइसेंसेज भी ले सकते हो, खुद के रजिस्ट्रेशन भी करा सकते हैं। तो सेम वही रजिस्ट्रेशन और लाइसेंसेज यहाँ पे एप्लीकेबल होंगे जो हमने Pharma Distribution Business पे डिस्कस किए थे। Shop and establishment act registration, wholesale drug licence, GST number, FSSAI registration. कैसे आप इसको शुरू कर सकते हैं? आपको एक फार्मा फ्रेंचाइजी कंपनी सेलेक्ट करनी होती है। आप लिंक्स का भी यूज कर सकते हैं। आपके आसपास कोई पहले ही किसी कंपनी की डिस्ट्रीब्यूशन ले रहा हो तो उनकी कोई डिवीज़न हो, या फिर आपका कोई फ्रेंड सर्कल में, या उनके आप अपने लिंक्स के थ्रू, कोई sales professionals के लिंक्स के थ्रू ढूंढ सकते हो, या आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हो। बहुत सारे बिजनेस टू बिजनेस पोर्टल होते हैं, उनके थ्रू जाके आप सर्च कर सकते हो, उनसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। प्राइस लिस्ट और प्रोडक्ट लिस्ट जो है उनकी आप मंगा सकते हैं। अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, अपनी नीड्स के हिसाब से आप कंपनी को फाइनलाइज कर सकते हो। उसके बाद आप लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन वाला पार्ट कंप्लीट कर सकते हो, जैसे हमने डिस्कस किया था। या तो आप किसी होलसेलर को, डिस्ट्रीब्यूटर को अपॉइंट कर सकते हो, या खुद के ही लाइसेंस व रजिस्ट्रेशन आप ले सकते हैं। उसके बाद आप ऑर्डर प्लेस करिए, जो भी आपकी टर्म कंडीशन है, जो एग्रीमेंट है वो वगैरह तैयार कर लीजिए, प्रोडक्ट को रिसीव करिए और आप मार्केटिंग, डिस्ट्रीब्यूशन और सेल उसकी शुरू कर सकते हैं। फार्मा फ्रेंचाइजी के बारे में भी डिटेल में हमने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। फोर्थ नंबर पे बात करते हैं Sales Consultancy और Training की। आपको सेल्स में एक्सपीरियंस है, pharmaceutical sales में आपको एक्सपीरियंस है, नॉलेज है, तो जो आपकी नॉलेज है, जो आपका सेल्स एक्सपीरियंस है, आपकी स्किल है, उसको आप कंसल्टेंसी या ट्रेनिंग में कन्वर्ट करके आप अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं और उससे काफ़ी अच्छी अमाउंट आप कमा सकते हो, काफ़ी अच्छी अर्निंग आप वहाँ से ले सकते हैं। आपको कंसल्टेंसी और ट्रेनिंग बिजनेस क्यों करना चाहिए? क्योंकि जो कंसल्टेंसी बिजनेस है, ट्रेनिंग बिजनेस है, वो दुनिया के सबसे ज़्यादा पेइंग बिजनेसेस में से एक है, जॉब्स में से एक है, और इसमें कोई ट्रांजैक्शन नहीं होती फिजिकल प्रोडक्ट की, और सेल्स और ट्रेनिंग में कोई फिजिकल प्रोडक्ट नहीं है, तो आप इसको बिना किसी इन्वेस्टमेंट के शुरू कर सकते हैं। केवल अपनी नॉलेज पे, अपनी स्किल पे, आपके अपने टैलेंट के बेसिस पे आप इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। बहुत सारी छोटी कंपनीज होती है जो रेगुलर ट्रेनर्स को या कंसल्टेंट्स को हायर नहीं करती, परमानेंट एम्प्लॉय नहीं रखती, तो वो बाहर से पार्ट टाइमर्स को बुलाती है जो कंसल्टेंसी देते हैं, ट्रेनिंग देते हैं। यहाँ तक कि जो बड़ी बड़ी कंपनी जो है वो भी मोटिवेशनल स्पीकर्स को, कोचेज को, ट्रेनर्स को बाहर से हायर करती है अपने सेल्स टीम को मोटिवेट करने के लिए, उनको नई टेक्निक सिखाने के लिए, उनको ट्रेन करने के लिए।
अगर हम लाइसेंसेज रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो ट्रेनिंग या कंसल्टेंसी में कोई ज़्यादा लाइसेंसेज की रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है आपको। फिर भी आपके टाइप, बिजनेस टाइप पे, आपके स्केल के हिसाब से आपको शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट एक्ट की ज़रूरत पड़ती है, पड़ सकती है अगर आप ऑफिस वगैरह करते हैं। उसके अलावा आपको जीएसटी नंबर की ज़रूरत पड़ सकती है। इसको शुरू करने के लिए आपको पहले तो वो स्किल डेवलप करनी ज़रूरी है कि आप एक अच्छे कोचर बन जाए, आप अच्छे ट्रेनर, अच्छे कंसल्टेंट बन जाए। उसके बाद आपको pharmaceutical कंपनी से कांटेक्ट करने की ज़रूरत है। उसके अलावा आप इंडिपेंडेंटली सोशल मीडिया के थ्रू आप कंसल्टेंसी की सेशन शुरू कर सकते हो, आप एक ब्रांड बन सकते हो। उसके बाद कंपनी आपसे खुद भी कांटेक्ट कर सकती है। तो इस तरह आप अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं। कंसल्टेंसी बिजनेस के लिए डिटेल में भी हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। तो ये कुछ बिजनेसेस हैं जैसे pharmaceutical distribution business, over marketing company, pharma franchise marketing या Sales Consultancy और ट्रेनिंग, जो Pharma Sales Professional अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे आसानी से शुरू कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.